आज हम बात करेंगे टॉप 5 अपकमिंग मोबाइल्स की जिसमें बेस्ट गेमिंग मोबाइल्स, बेस्ट कैमरा, एमोलेट डिस्प्लेई और बिग बैटरी मोबाइल्स होंगे तो दोस्तों इस वीडियो को लाज तक देखिए, उम्मीदे वीडियो आपको पसंद आएगा हमारी लिस्ट पे नमबर वन पे आता है मोबाइल आता है अन्डॉट वी टूवल पर चलिए आते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ 6.8 इंच का फूल एच्डी IPS डिस्प्ले है इसमें ट्रिप पर रियर कैमरा सेट अप है 50 प्लस 8 प्लस 2 मेगा पिक्सल का और फ्रेंट कैमरा इसमें 16 मेगा पिक्सल का ये मोबाइल आता है 8GB RAM 256GB इंटरनेल इस्टोरिज के साथ 1TB आप इसको स्टी कार्ट के साथ यूज़ कर सकते हैं इन सोभी को अन रखने के लिए इसमें 5000 की बड़ी बैटरी दी गई है जिसको चार्ज करेगा 30W का फास्ट चार्जर अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो इसकी एक्सपेक्टेट प्राइस है 16,000 रुपे अब बात करें इसके लॉच्टेट की तो इसकी एक्सपेक्टेट लॉच्टेट है 24 अगस्ट हमारी लिस्ट पे नमबर 2 पे आता है Nokia X21 5G ये मुबाल आता है Android V12 पर चलिए आते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ 6.7 इंच का Full HD OLED डिस्प्ले है जिसके स्क्रीन को स्मूथ करेगा 120 हर्स का रिफ्रेश रेट और ये सुभी को पाउर देगा Snapdragon का 695 प्रोसेसर अब बात करते हैं इसके कैमरा की तो इसमें 4 रियर कैमरा सेटप है 64 प्लस 13 प्लस 2 प्लस 2 मेगा पिक्सल का और इसके प्राइस की तो इसके एक्सपेक्टेट प्राइस है 18,000 रुपे अब बात करें इसके लॉंच डिट की तो इसके एक्सपेक्टेट लॉंच डिट है 17 अगस्ट हमारी लिष्ट पे नमबर दरी भी आता है नुबिया Z40s Pro यह मुबाइल आता है Android V2L पर चलिए आते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ 6.67 इच का Full HD AMOLED डिस्प्ले है जिसके स्क्रीन को स्मूथ करेगा 144 हार्ट का रिफ्रेस्ट रेट है और यह सुभी को पावर देगा Snapdragon का 8 Plus Gen 1 प्रोसेसर अब बात करते हैं इसके क्या क्यामरा की तो इसमें ट्रिपर रेयर क्यामरा सेटप है 64 प्लस 50 प्लस 8 मेगा पिक्सल का और फ्रेंट क्यामरा इसमें 16 मेगा पिक्सल का यह मुबाइल आता है 8GB RAM 18GB इंटर्नल इस्टोरेज के साथ बड़ेस्टी कार्ड का सबूर आपको इसमें नहीं मिलेगा इन सो भी को पर्वाणकने के लिए इन के लिए 5100 की बैटरी दी गई है जिसको चार्ज करेगा 80W का आप बात करते हैं इसके प्राइस की तो इसकी एकसपेक्टड प्राइस है 55,000 रुपए अब बात करें इसके launch date की तो इसके expected launch date है 27 अगस्ट हमारी लिश्ट पे नमबर 4 पे आता है Xiaomi Redmi Note 11 S5G ये mobile आता है Android V12 पर चलिए आते हैं इसके display की तरफ 6.6 इंच का full HD IPS डिस्पले है जिसके screen को smooth करेगा 90 Hz का refresh rate और ये सुभी को power देगा media tick का dimension T810 अब बात करते हैं इसके camera की तो इसमें triple rear camera setup है 50 प्लस और प्लस दो मेगा पिक्सल का और front camera इसमें 13 मेगा पिक्सल का ये mobile आता है 4GB RAM 64GB internal storage के साथ 1TB app इसको SD card के साथ यूज़ कर सकते हैं इन सुभी को on रखने के लिए इसमें 5000 की बड़ी बैटरी दी गई है जिसको charge करेगा 33W का fast charger अब बात करते हैं इसके price की तो इसके expected price है 14,000 रुपे अब बात करें इसके launch date की तो इसके expected launch date है 14 अगस्ट हमारी लिष्ट पे नमबर 5 पी आता है IQ5X यह मुबाइला था है N.V2L पर चलिए आते हैं इसके display की तरफ 6.51 इच का full HD IPS डिस्पले है जिसके screen को smooth करेगा 60Hz का refresh rate और यह सुभी को power देगा snapdragon का 680 processor अब बात करते हैं इसके camera की तो इसमें dual rear camera setup है 13 plus 2 megapixel का और front camera इसमें 8 megapixel का यह mobile आता है 4G RAM X 28GB internal storage के साथ 1TB आप इसको SD card के साथ यूज़ कर सकते हैं इन सुभी का on track ने के लिए इसमें 5000 की बड़ी बैटरी दी गई है जिसको charge करेगा 18W का fast charger अब बात करते हैं इसके price की तो इसके expected price है 9000 रुपे अब बात करें इसके launch date की तो इसके expected launch date है 25 अगस्ट तो दोस्तों इते top 5 upcoming mobile सुमेदी बड़ी आपको पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए और subscribe कीजिए और bell icon को दबाना बिलकुल ना भूले नीचे comment जरूर करें खाइब आपको लाइब आपको लगाएब और टाम